Kanpur में gyanvapi मामले पर ए एस आई की सर्वे रिपोर्ट के आने के बाद कानपुर के लोगों ने खुशी जाहिर की है। कानपुर की जनता ने कहा कि जो रिपोर्ट सामने आई है उससे ये जाहिर होता है कि वहां पर हिंदू मंदिर था। जिस तरह की वहां मूर्तियां और जो अवशेष मिले हैं उससे ये सिद्ध हो गया है कि वहां पर मंदिर ही था। कानपुर की जनता से gyanvapi मुद्दे पर राय मांगी गई, क्या कुछ उन्होंने कहा आपको दिखाते हैं।
Gyanvapi मामले में कल देर रात सर्वे रिपोर्ट की कॉपी मिल गई है और उसके बाद लगातार इसको लेकर चर्चाएं बढ़ रही हैं। हमारे साथ कानपुर में कुछ प्रबुद्ध लोग मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। कल एक सर्वे रिपोर्ट जो मिली है उसमें कई सारे अवशेष मिले हैं या वो मिली है कि जहाँ पे हिंदू मंदिर था, मूर्तियाँ थीं, क्या मानते हैं आप?
बिल्कुल सही बात है, ये ऐतिहासिक तथ्य है कि वहाँ पर हिंदू मंदिर रहा है और जो भी अब अभी तक निकल कर आ रहा है तो उसकी पुष्टि, इस बात की पुष्टि हो रही है कि वहाँ पर प्राचीन हिंदू मंदिर था।
कुछ जैसे दीवारें मिली हैं उसमें कुछ वो आकृतियाँ बनी हैं हिंदू की।
हाँ, उसमें घंटियाँ बनी हैं, पुष्प मिले हैं, कमल पुष्प बना हुआ है। तो ये और जो पुराने स्मृति चिन्ह वहाँ पे मिल रहे हैं, तो इस बात का ये परिचायक है कि वहाँ पर हिंदू मंदिर था।
अच्छा, रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि वो जो हनुमान जी की और गणेश जी की खंडित मूर्तियाँ भी मिली हैं।
हाँ हाँ, इस संबंध में मैं आपको बताना चाह रहा हूँ ब्रदर, बताना चाहूँगा कि ये हमारी भारतीय संस्कृति में आप कभी पुरातन को उठा के देख लें तो आप सदैव ये पाएंगे कि हमारे यहाँ जितने भी मुग़ल शासक लोग आए हैं, इन्होंने कोई निर्माण कार्य नहीं किया है। हमारी संस्कृति को ही उन्होंने बड़ा क्षतिग्रस्त किया और जगह जगह जो हमारे मंदिर बने थे और प्राचीन इमारतें बनी थी उनको बड़ा इन्होंने विध्वंसकारी तरीके से लूटा है और उनके अंदर से, इसीलिए सोने की चिड़िया भारत कही जाती थी, बहुत बुरी तरीके से लूटा और उसके अंदर जितने भी हीरे जवाहरात ये सब इन लोगों ने यहाँ से बाहर पहुँचाए और उनमें इन लोगों ने कि जो मंदिर है उसको इन्होंने मस्जिद का रूप देने के लिए हमारे यहाँ जितनी मंदिर में मूर्तियाँ वगैरह थी, जितना इन्होंने पाया उसको उस तरीके से तोड़ा वगैरह। तो आप इस इस परिप्रेक्ष्य में आप ये देखेंगे कि हमारा जो बनारस में बाबा विश्वनाथ जी का जो मंदिर है, उस मंदिर में आज भी स्थिति ये है कि जबरदस्ती इनके द्वारा जब आप देखेंगे तो मुख्य द्वार से जब आप अंदर इंटर करते हैं तो वहाँ ये आप पाएंगे कि किनारे पे एक छोटा सा मस्जिद का रूप दे के एक व्यक्ति बैठा रहता है, जिसको इन लोगों ने कब्जा करने के उद्देश्य से बनाया था। हमारा वहाँ भव्य मंदिर पुरातन से बना है, जिसको आज भी हमारी भारत सरकार, और मैं तो भारत के सभी लोगों से निवेदन करूंगा कि हमें अपनी संस्कृति को बचाने के लिए सबको एकजुट होना चाहिए। यही मेरा निवेदन है। वो हमारा विश्वनाथ मंदिर है, पुराना बाबा का दरबार है और उसको हमें संवारना है, सजाना है, जिसमें हमारी भारत सरकार की, केंद्र सरकार हो चाहे यू पी सरकार हो, सब इसमें एकजुट हैं और सब लगे हैं। जिनके भारत के साथ हमारी पूरी जनता है, हमारा हिंदू पूरा समाज।
सब उसके साथ में है।
आपका क्या मानना है जिस प्रकार से रिपोर्ट कल,
भारत के पौराणिक और प्राचीन इतिहास उठाकर देखिए, उसमें आप ये पाएंगे कि प्राचीन काल से प्राचीन काल से हिंदू मंदिरों को नेस्तानाबूद कर करके वहाँ किन परिस्थितियों में कैसे ये सब तब्दीली की गई है। तो ऐसा नहीं कोई नया काम हो रहा है। और जो ये ये तो वर्तमान सरकारें हैं जो इस पर सजग है और हिंदुत्व और हिंदू और सनातन को लेकर के ये अगर आगे बात बढ़ा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, वो आना चाहिए। अगर हमारे साथ ज्यादती हुई है तो उसका निराकरण भी होना चाहिए, पुनः स्थापित होनी चाहिए।
आपका क्या मानना है जिस प्रकार से कल रिपोर्ट मिली है और लगातार सुबह से ही इसको लेकर लोगों में?
भारतीय संपन्नता को देख करके विदेशी आक्रांता भारत पर आए, उन्होंने हमला किया। उन्होंने भारत की चार बिंदुओं को क्षतिग्रस्त करने का प्रयास किया। एक, महिला सम्मान, जो अपने समाज में महिला को बहुत अत्यधिक सम्मानित दृष्टि से देखा जाता था। दूसरा, हमारे पुस्तकालय उन्होंने नष्ट किए। तीसरा, हमारे जो मंदिर हैं जिसमें अकूत संपत्ति ईश्वर को समर्पित की गई थी वो थी, उसको नष्ट किया। और समाज में आपस में विभेद पैदा किए, ऊंच नीच, छुआछूत, ये सब उसको जो है प्रसारित किया। विश्वनाथ, बाबा विश्वनाथ का जो मंदिर है वो भी उसी एक षड्यंत्र का हिस्सा है, जिसमें जो प्राचीन मंदिर है उसको खंडित करके और उसमें एक अपना भवन उन्होंने खड़ा कर दिया। और जो नंदी बाबा आज हैं, प्राचीन नंदी बाबा की मूर्ति है, वो आज भी उसी तरह भोले बाबा की तरफ मुख किए हुए आज भी खड़ी है और वो समाज को बता रही है कि भोले बाबा किस तरफ विराजमान है।
अच्छा, हमारे साथ और भी है, आपका क्या मानना है कुछ चौंतीस ऐसी चीज़ें वहाँ मिली हैं जिससे ये प्रूफ हो रहा है कि वहाँ मंदिर था, सर्टिफिकेट के निशान है, पक्षी पक्षी के चित्र बने हुए हैं, कई सारी ऐसी अन्य चीज़ें जो उस रिपोर्ट में खुलासा हुआ है।
देखिए, ऐसा है कि जो महत्वपूर्ण चीज़ है, ये तो अकाट्य सत्य है कि वहाँ मंदिर था, मंदिर अभी भी वहाँ का अवशेष है, वो आगे मंदिर बनेगा, ये अकाट्य है। लेकिन महत्वपूर्ण चीज़ है कि उसको कैसे धरातल पर सिद्ध किया जाए, कैसे इस जो हिंदुस्तान की जो न्याय प्रणाली उसमें कैसे सिद्ध किया जाए। उसके नाते महत्वपूर्ण ये है कि दो बातें हैं। एक तो जी आई सर्वे जो हुआ है वो बिना उनकी जो उनका प्रश्न था उस पक्ष का कि इसको बिना तोड़फोड़ के किया जाए, जो कि हमारी मस्जिद जर्जर है, टूट जाएगी, तो उससे किया गया, किसी बिल्डिंग को क्षतिग्रस्त नहीं किया गया। महत्वपूर्ण ये है कि जो समय निकल के आया कार्बन डेटिंग पे वो आया है सोलह सौ का। तभी का समय हम लोग अपने जो हमारा वाद है उसमें हम कह रहे हैं कि सोलह सौ समय हमारा मंदिर तोड़ा गया था और तोड़ करके मस्जिद बनाई गई थी। जो तो टाइम पीरियड निकल के आ रहा है कि हाँ ये चीज़ सोलह सौ में ही तोड़ी गई थी, इतने वर्ष पुरानी तोड़ी गई थी, तो वो हमारे पक्ष में है और पूरा अवशेष मिले हैं। उन्हीं खम्भों को जिनपे हमारा मंदिर था उन्हीं को ही हटा करके उनको ओवरलैपिंग कर करके बनाया गया है। उस पर सारे चित्र हमारे हैं, उस पर अंदर जो जो अवशेष पाए गए हैं, जो मेन कुआं पाया गया है, क्योंकि जो हमारी ही संस्कृति है उसमें ही कुआं बनाया जाता है।
उस संस्कृत में कहीं कुआं था नहीं, कहीं चित्र थे नहीं, कहीं भगवान के चित्र नहीं थे, ना ही वहाँ खंभे थे। इस नाते से जो उसका जो सर्वे का जो रिपोर्ट है वो हमारे पक्ष में है और ये कहता है कि मंदिर हमारा ये कहीं वो नहीं कि आप मस्जिद न बनाइए, मस्जिद न निर्माण न करिए, लेकिन तोड़ के बनाना गलत है। जो आक्रांता आक्रमणकारियों ने जो मंदिर तोड़ के बनाया है वो मंदिर है और इस दोनों पक्षों से अपील है कि उसको सहृदय स्वीकार करें और मंदिर निर्माण में हमारा सहयोग करें।
हमारे साथ और कुछ भी लेंगे। आपका क्या मानना है इसमें? आपका क्या मानना है?
ये जो हम लोगों के मंदिरों का नुकसान हुआ है, ये जानबूझ के इन लोगों द्वारा किया गया है। इनको किसी तरह हिंदू समाज को बेइज्जत करना था, क्योंकि ऐसी ऐसी जगह इन्होंने मंदिर तोड़े हैं जहाँ पे कोई बहुत ज़्यादा वो ना तो आर्थिक रूप से मजबूत थे। भाई अयोध्या क्या था, बहुत पिछड़ा माना जाता था, लेकिन चूंकि हमारी छाती पे पैर रख के इन्हें नुकसान पहुंचाना है तो इन्होंने ढूंढ ढूंढ के हमारे आराध्यों का नुकसान किया है पूरे देश में। फिलहाल तो काशी, मथुरा और अयोध्या चिन्हित किए गए हैं और सब जगह अपने वो मिल रहे हैं, क्योंकि इनका जो अपना बना है धार्मिक सिस्टम उसके अनुसार ये दूसरे धर्म को नुकसान पहुंचाते हैं। सब जगह अवशेष मिल रहे हैं और प्रभु हमारे आराध्य राम जी के द्वारा शुभारंभ हो चुका है और शीघ्र ही हम सब लोग ये सभी चीज़ें प्राप्त करेंगे। हर जगह इसके सबूत मिल रहे हैं।
अब काशी या मथुरा के बारे में
अब काशी मथुरा की बारी है बस।
हमारे साथ जो लोग थे उनका ये मानना है कि लगातार जिस प्रकार से जो तथ्य सामने आ रहे हैं, जो एस आई रिपोर्ट की जो जांच रिपोर्ट में जो खुलासे हो रहे हैं, उससे पहले से ये क्लियर हो रहा है कि वहाँ पे एक हिंदू मंदिर बना हुआ था और इस प्रकार की कृत्य नहीं करना चाहिए। अगर कहीं पे भी मंदिर बनाए, मस्जिद बनाए, उससे किसी को कोई आपत्ति नहीं, लेकिन हिंदू मंदिर तोड़ के मस्जिद नहीं बनानी चाहिए। कानपुर से वीडियो जर्नलिस्ट पुनीत पांडे के साथ दीप त्रिवेदी, J M D news.